वाशकर दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बहुत सारी चीजों के बारे में बात करने वाले हैं अगर कोई वैटनरी का स्टुडेंट है कोई फामर है तो आप हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं तो दोस्तों आज हम जानेंगे जो हमारे भारत में shi breeds पाई जाती है वो किस group में पाई जाती है ठीक है यानि कि कौन इस्टन है शाओतन है ठीक है और यह हम जानेंगे और exotic breed के बारे में हम जानेंगे कि कौन कौन से पाई जाती है तो अब इस वीडियो को पूरा लाष्ट तक ज़रूर देखिए दोस्तों जैसा कि आप सभी लोगों को मालूम है आज हम किस ग्रूप में कौन सी सीफ की नसल आती है वो हम जानेंगे तो अगर आप वेटनरी क्लासिज यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बैल को भी प्रेस जरूर कर लें तो दो से फर्स्ट में हम बात करेंगे चोकला दूसरे नंबर पर है मारवाडी तीसरे पर है सोनाडी चौथे पर है मागरा पांचवे पर है नाली छठे नंबर पर है मालपूरा गिल्णी धश़तों नंबर पर है भारत मैरिनों दूसरे नंबर पर हम बात करते हैं नौर्थ एमपरेट रिजन की तो दोस्तो इसमें भी काफी सारी नशले हैं भेडों की तो इसमें सबसे पहले आएगा गदी दूसरे पर आएगा रामपूर बुशेहर तीसरे पर आएगा भक्रवाल चौथे पर आएगा दोस्तों अब हम बात करते हैं नमबर तीन की इस्टरन रीजन की तो इसमें सबसे पहले आएगी चोटा नाक पूरी फिर आएगी गंजम और इसके बाद आएगी तीबतियन शीप और चौथे नमबर पर आएगी शाहबादी दोस्तों इसके बाद हम बात करते हैं साउथ रीजन से तो साउथ रीजन से सबसे पहले आएगी दिसानी उसके बाद दूसरे नमबर पर निलोर तीसरे नमबर पर बैलरे चौथे नमबर पर हसान और पांचवे नमबर पर मडिया ठीक है फ्रेंट्स अब हम बात करते हैं एक् लेट तीसरी है डोर सैट और चौती है सफॉक ठीक है फ्रेंड्स तो दोस्तों ये है किस ग्रूप में कौन सी ब्रीड है नसल है भेड की तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों के शाष शेयर करें और वेटनरी क्लासिज करी तेन्य वाद